हेलो बच्चों, तो अब हम करने जा रहे हैं factors affecting price elasticity. बच्चों उसको स्टार्ट करने से पहले एक बहुत ज़रूरी चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ, वो ये है क्या कि बच्चों हम यहाँ पे पढ़ने क्या वाले हैं, आपको किस वे में समझना है। अभी तक आप क्या समझते हैं कि price के चेंज का इंपैक्ट क्वांटिटी के ऊपर कितना पड़ेगा, उसके हिसाब से elasticity डिसाइड होती है, डिग्रीज में आपने किया। बट अब हम करने जा रहे हैं factors क्या अफेक्ट करते हैं price elasticity को, जिसके बेसिस पे हमारी demand elastic या इनइलास्टिक या परफेक्टली elastic या परफेक्टली इनइलास्टिक हो जाती है। समझ आ रही है बात? इसको किस वे में देखते हैं वो वे समझो पहले, फिर हम factors पे आते हैं। वे है इसका समझने का कि मैं फर्स्ट थिंग, मैं अपनी demand को पोस्टपोन कर पा रही हूं या नहीं कर पा रही। क्या मैं सोच पा रही हूं कि मैं अभी लूं या बाद में लूं। अगर मैं ये पोस्टपोनमेंट कर पा रही हूं तो elastic है, बट अगर मैं कहूं कि मुझे अभी के अभी चाहिए डे जो भी चीज है, ठीक है, तो demand क्या होगी, inelastic. अगर पोस्टपोन हो पाएगा तो elastic, नहीं हो पाया अभी सेटिस्फेक्शन होनी जरूरी है तो क्या होगी, inelastic. और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज वो क्या है, वो ये है कि पोस्टपोनमेंट तो तुम्हें क्लियर हो गया। दूसरी चीज ये है कि मैं उस कमोडिटी को ही छोड़ पा रही हूं या नहीं छोड़ पा रही। अगर मैं उस कमोडिटी को छोड़ पा रही हूं तो मेरी demand elastic है, और अगर नहीं छोड़ पा रही मुझे तो वही कमोडिटी चाहिए तो inelastic. इस वे में आप अपना टॉपिक को करेंगे और उसको अच्छे से समझेंगे। अगर आपको कोई भी दिक्कत आती है तो please write in the comment box, I will make it clear. Is that clear? Thank you. आ, आगे चलना है, thank you का मतलब वो नहीं था। <laughs> तो factors क्या हैं जो हमारी price elasticity को अफेक्ट करते हैं, एक एक करके समझो, देखो और आगे बढ़ो। सबसे पहली चीज है अवेलेबिलिटी, किस चीज की, substitutes की, ठीक है। अगर आपके substitutes बहुत सारे अवेलेबल हैं, सेवरल हैं, तो आपकी demand elastic होगी। अगर आपको वो पर्टिकुलर product नहीं मिला जो आपको चाहिए था तो आप उसको छोड़ दोगे, कुछ और ले लोगे। लाइक आपको अगर सपोज एग्जांपल कोलगेट नहीं मिला तो आप क्या करोगे, पेप्सोडेंट यूज कर लोगे। बहुत थोड़े हैं, फ्यू हैं, तो रिलेटिवली inelastic. और अगर है ही नहीं तो आपको वही चाहिए ऑब्वियसली, तो परफेक्टली inelastic.
ओके, नेक्स्ट पे आते हैं नेचर ऑफ द कमोडिटी। अगर आपका प्रोडक्ट नेसेसिटी है तो आप बताओ ना, आपको चाहिए ही होता है, पानी है चाहिए ही चाहिए, रिलेटिवली inelastic. Luxury है, सपोज एसी या कोई बढ़िया सी कार, तो आप क्या करेंगे, सोचेंगे, ठीक है, कि अभी कंज्यूम करें, रुक जाएं, कोई पर्टिकुलर डिस्काउंट आने दें, कोई स्कीम आने दें। तो अगर आपने सोच लिया, समझ लिया, इसका मतलब आपकी demand elastic हो गई, ठीक है। देन कंफर्ट्स, जो आपके इन दोनों के बीच में लाई करते हैं, neither very elastic nor very inelastic, depending upon the situation. Then comes third, share in consumers budget, मतलब वो अपने इनकम का कितना proportion खर्च करता है किसी कमोडिटी पे, उसके बेसिस पे elasticity डिसाइड होती है। अगर वो इनसिग्निफिकेंट शेयर अपना लगा रहा है, इनसिग्निफिकेंट का मतलब थोड़ा proportion, ए लिटिल अमाउंट, तो क्या होगा, अगर वो थोड़ा सा अमाउंट लगा रहा है अपने इनकम का, जैसे वो सोप पे खर्चा कर रहा है या टूथब्रश पे खर्चा कर रहा है या मैच बॉक्स पे खर्चा कर रहा है, थोड़ा सा proportion, अ, न्यूज़पेपर पे कर रहा है, तो होगा क्या, अगर उसमें हल्का सा भी स्लाइटेस्ट चेंज आता भी है price में तो आपकी demand में चेंज नहीं आएगा। तो आपकी demand क्या हुई, inelastic. चेंज नहीं आया तो inelastic. बट अगर आप बहुत सारा proportion खर्च कर रहे हो किसी चीज के ऊपर, आपने बड़ी चीज लेनी है कुछ, ठीक है, तो उसको बोलते हैं रिलेटिवली elastic. तब हमारी demand क्या हो जाएगी, क्योंकि हम सोचेंगे, समझेंगे, फिर डिसीजन लेंगे, ठीक है। देन आई हैबिट्स, अगर एक कंज्यूमर हैबिचुअल है किसी चीज को लेने का तो ऑब्वियसली inelastic, और अगर हैबिचुअल नहीं है, मिल गया तो ठीक है, नहीं तो जयराम जी की, तो क्या होगा, रिलेटिवली elastic demand होगी, ठीक है। बात समझे? हैबिचुअल लाइक ड्रग एडिक्ट्स होते हैं, या कोई चाय के लिए भी, अ, एडिक्ट हो जाता है, टी के लिए, कोई लिकर के लिए होता है। तो कहने का मतलब किसी भी चीज की हैबिट अगर है आपको तो आपकी demand क्या रहेगी, inelastic. और अगर हैबिचुअल नहीं हो तो क्या होगा, elastic. Number of uses, example milk, अगर उसके सेवरल यूजेस हैं तो हम उसकी demand elastic होगी। ज्यादा मिल गया तो ज्यादा कंज्यूम कर लिया, मिल्क बना, मिल्क की फॉर्म में यूज कर लिया, चीज है, उसके अलावा कोई डिजर्ट है, उसके अलावा आप उसका, अ, कर्ड की फॉर्म में यूज कर सकते हो, बहुत सारे यूजेस हैं। तो अगर ज्यादा मिलेगा तो ज्यादा यूज करेंगे, कम मिलेगा तो कम मेन पर्पस के लिए यूज करेंगे। तो demand क्या हुई, कम ज्यादा कम ज्यादा हो रही है, दैट मींस elastic. और अगर कम ज्यादा कम ज्यादा नहीं हो रही तो क्या होगा, inelastic. अगर फ्यू यूजेस हैं जैसे कि रजिस्टर है, तो ऑब्वियसली आप उसको एकदम से सस्ता मिलने पे पूरा कमरा भर के नहीं रख लेते। क्यों? क्योंकि उसका लिमिटेड यूज है, उसको आप लिखने के लिए यूज करते हो। कहीं ऐसा तो नहीं कि आप ज्यादा सारा लेके रख लेते हो, उसको फिर बाद में कट करके टॉपिंग्स की तरह रोटी के ऊपर डाल के खाते हो। <laughs> ऐसा नहीं होता ना। तो उसकी demand क्या होगी? रिलेटिवली inelastic होगी। Then comes income of the consumer. अगर किसी बंदे की हाई इनकम है तो उसको ज्यादा इंपैक्ट नहीं आएगा कि टमाटो का price 50 की जगह 60 हो गया, तो उसकी demand inelastic रहेगी। बट अगर किसी की लो इनकम है, ऑब्वियसली उसकी demand इंपैक्ट होगी, उसकी elastic demand होगी, वो सोचेगा समझेगा कितना लूं कितना ना लूं, उसके बेसिस पे डिसीजन लेगा। देन आया पोस्टपोनमेंट। ऑब्वियसली अभी बताया था पोस्टपोन हो पाएगा तो elastic, नहीं हो पाएगा तो inelastic, सिंपल सी बात। और अब आया लास्ट पॉइंट, वो है short run and long run. Short run का मतलब कोई टाइम पीरियड नहीं होता, यहाँ सिक्स मंथ्स नाइन मंथ्स मैंने पहले भी बताया था। शॉर्ट रन का मतलब है कि वो पीरियड जब आपने demand को आप चेंज नहीं कर सकते। जैसे आपका एकदम से कह दो ना कि हमें आदत तो है नहीं रूम से निकलने के टाइम पे स्विच ऑफ करने की लाइट को, आपको आदत नहीं है क्या कि भैया हमें आ, तीन रोटी की जगह दो रोटी खानी है, तो शॉर्ट रन में हमारी demand inelastic होती है। बट लॉन्ग रन आते आते आपकी demand क्या हो जाती है, elastic बन जाती है, उसमें चेंजेस हो सकते हैं। तो इसका एक एग्जांपल लेती हूँ। रिहेबिलिटेशन सेंटर्स होते हैं जिसमें क्या होता है, जैसे कोई ड्रंक करता है, ठीक है, तो उनको वहां पे एडमिट कर दिया जाता है, या कोई स्मोकिंग है तो एडिक्ट्स को वहां पे रखा जाता है। उनकी demand, उनकी जो पैटर्न है ना कंजम्पशन का, उसको धीरे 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 स्लोली स्लोली कम किया जाता है ताकि वो लोग उससे बाहर आ सकें। एकदम से अगर छुड़ा दिया ना वो मर जाएंगे, क्योंकि वो एडिक्ट हो चुके हैं उस चीज से। बच्चों आपको पता है, आप लोगों के लिए ना, सॉरी गलत बोल दिया बच्चों, मोबाइल रिहेबिलिटेशन सेंटर्स भी बने हैं, व्हाट्सएप रिहेबिलिटेशन सेंटर्स, ठीक है, पबजी वाले जो लोग होते हैं जो इसको यूज करते हैं वो एडिक्ट्स हो चुके हैं उसको यूज करने में, तो वो क्या करते हैं उनके लिए भैया रिहेबिलिटेशन सेंटर्स बनाए गए हैं ताकि लॉन्ग रन धीरे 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 करके उनकी पैटर्न को कम किया जा सके। क्लियर? तो दैट्स इट, थैंक यू।